घर में मेहमान आए हैं तो पूछा जाता है चाय पिएंगे? अगर मान लीजिए चाय की मनाही हो गई तो पूछा है कॉफ़ी ले लीजिए, अच्छा कोई बात नहीं नींबू पानी ले लीजिए। अब उल्टा समय आ रहा है, जो नींबू कीमत, नींबू की कीमत जो बाजार में हो रही है उससे अब ये लग रहा है कि सबसे पहले आप चाय पानी पूछिए और उसके बाद अगर कॉफ़ी कोई ना पिए तो कुछ और महंगी चीज़ पूछ लीजिए, पर नींबू मत पूछिए। इन दिनों नींबू की चर्चा हो रही है, नींबू निचोड़िए मत, नींबू को चखिए। ऐसी कहानी क्यों निकल कर आ रही है और क्यों हम चर्चा कर रहे हैं नींबू के बागान में पहुंचकर नींबू की, वो हर वो आदमी जान रहा है देश में इन दिनों जो नींबू बाजार से खरीद रहा है, क्योंकि छत्तीसगढ़ के बाजार में तो दस रुपए का एक नींबू बिक रहा है। लेकिन उत्पादन कैसे होता है, नींबू के किसान जो नींबू का उत्पादन करते हैं, कितना खर्च आता है, कितने में खरीद रहे हैं, कितने में बेच रहे हैं और कितना मुनाफा कमा रहे हैं, यही सब जानने और समझने के लिए हम छत्तीसगढ़ के महासमुंद जिले के एक नींबू के बागान में आए हैं और करीब 20 एकड़ की खेती जो किसान करते हैं नींबू की, उनसे जानते हैं और समझते हैं कि ये नींबू क्यों आखिर इतना महंगा हो गया है और इसका रस निचोड़ने में लोगों के पसीने क्यों आ रहे हैं। तो चलिए बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
देवेंद्र चंद्राकर नाम है।
देवेंद्र भाई, ये बताइए कि नींबू कितने में बिक रहा है इन दिनों मार्केट में एक नींबू?
अभी तो मार्केट में पता चला एक नींबू दस रुपये में बिक रहा है करके।
बल्ले बल्ले होगी आपकी?
कोई बल्ले बल्ले नहीं है।
क्यों?
अभी मैं पिछले एक महीना पहले नींबू मैं छः रुपये किलो में ही बेचता था। और और इसके पहले जो ठंड था उस समय नींबू मैं तो लगभग लगभग दो तीन ट्रक तो फेंक दिया यहीं फार्म में ही, क्योंकि कोई खरीदार नहीं मिला था नींबू का।
छह रुपए किलो में बेचते थे। हाँ। और अभी कितने रुपए किलो में बिक रहा है नींबू जो जो किसान के खेत से जा रहा है?
अभी भी नींबू पंद्रह रुपये बीस रुपये किलो में।
क्या दिक्कत आ रही है कि लोगों को महंगा मिल रहा है नींबू?
बाज़ार का क्या है, अपना एक रेट होता है। हम लोग तो डायरेक्ट मंडी में जाके बेच देते हैं नींबू को और उन लोग अपने हिसाब से फिर बेचते हैं। हम लोग अगर मंडी में जाके बेचेंगे नींबू ना तो हमको यही रेट मिलेगा, उससे ज़्यादा रेट हमको कभी नहीं मिलता रेट।
नहीं तो फिर नींबू महंगे होने की वजह, चलते चलते बात करते हैं, आइए चंद्राकर जी, ये बताइए कि नींबू महंगा होने की वजह क्या है फिर?
जो लोकल चिल्लर मार्केट वाले हैं वही रेट बढ़ा के रखते हैं। हम अपना रेट कभी नहीं बढ़ा सकते क्योंकि हमारे पास उतना वैसा है ही नहीं। हम अपना रेट मंडी में बेचते हैं क्योंकि हम चिल्लर बेच नहीं सकते इतना नींबू बैठ के कहीं, तो हम मंडी में बेचेंगे। मंडी वाले लोग अपने हिसाब से नींबू खरीदेंगे, है ना। मजबूरी होगा तब खरीदेंगे, नहीं मूल्य इच्छा होगा तो नहीं खरीदेंगे।
तो ये क्या व्यापारी हैं, बढ़ाने वालों ने बढ़ा दिया है बस, और कोई कारण नहीं है?
व्यापार सिर्फ व्यापारी बढ़ा रहे हैं, कोई कारण नहीं है।
कोई कारण नहीं है, कुछ तो वजह होगी, बारिश होगी, बारिश में ज्यादा।
नहीं नहीं, इस बार नींबू का ऐसा रेट बढ़ने का रीज़न मैं भी समझ रहा हूँ इस चीज़ को। क्या हुआ इस बार ना, मौसम ना बीच में जो परिवर्तन हुआ ठंड के समय, जो ठंड के बाद जो बारिश हुई ना अचानक कंटिन्यू जो बारिश हुई, उसकी वजह से नींबू में पानी ज़्यादा आ गया। पानी ज़्यादा आने की वजह से नींबू फल सेट नहीं होता, फल सेट नहीं होता और इसी नाम से नींबू का फूल ड्रॉप हो जाता है। नींबू को जिस समय फल सेट होना रहता है उस समय पानी नहीं देना रहता नींबू में।
अच्छा, पानी मैंने तो सुना है कि और और पौधों को पानी ज़्यादा देना होता है।
पौधे को स्ट्रेस देना पड़ता है। अगर नींबू में अगर उसको फूल चाहिए, फूल जैसे फूल आने के समय पानी बंद कर दो आप, पानी वैसा बंद करोगे फूल इतना सेट होगा, इतना सेट होगा, फल ही फूल ही फूल हो जाएगा पूरा और फल सेट हो जाएगा। पानी दोगे तो पूरा फूल ड्रॉप हो जाएगा। उस समय फूल आने के समय क्या हुआ, इस बार बारिश हो गई, बारिश होने की वजह से क्या हुआ, फल ड्रॉप हो गया, पूरा फल ड्रॉप हो गया, फूल तुरंत गिर गया नीचे।
तो ज़्यादा बारिश की वजह से उत्पादन में कमी आई है क्या?
हाँ, हंड्रेड परसेंट कमी आई है।
आपके उत्पादन में भी कमी आई है?
हाँ हाँ, कमी आई है।
और छत्तीसगढ़ में नींबू कहाँ से आता है?
अब छत्तीसगढ़ में नींबू तो खैर महासमुंद जिले में भी बहुत जगह हम लोग लगाए हुए हैं। हमारे महासमुंद में यही जो नींबू लगा हुआ है लगभग लगभग 200 एकड़ में लगा हुआ है, जिसमें डेढ़ सौ एकड़ तो पिछले साल उखाड़ दिए किसान लोग, फेंक दिए उखाड़ के।
क्यों?
कोविड की वजह से हमारा नींबू तो हम सड़ा दिए, फेंक दिए, कोई मतलब ही नहीं रहा, नींबू हमारा रेट ही नहीं मिलता था। ऐसा कुछ नहीं है कि हमारा लगाए हैं रेट हमारा मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं था। हम तो कोविड के समय तो दो साल फेंके, उसके बाद किसान बोलेगा भाई बैंक से लोन लेके बैठा है, जहाँ से लोन लेके बैठा है, अब वो नींबू के भरोसे ही बैठे रहेगा तो क्या होगा भाई, नींबू हो सकता है दूसरा फसल ले लूँ, कमा लूँ सोचेगा। बहुत लोग जला दिए नींबू का प्लांट पूरा।
और एक एकड़ नींबू लगाने में खर्च कितना आता है?
एक एकड़ नींबू लगाने में लगभग पचास रुपये का पौधा आता है, एक एकड़ में लगभग साढ़े चार सौ पाँच सौ पौधा लगाते हैं हम लोग।
अच्छा,
हाँ, और ड्रिप इरिगेशन का लगभग तीस हज़ार रुपये का ड्रिप इरिगेशन का खर्चा आता है सब।
कितना खर्चा मान लिया जाए, चालीस पचास हजार
नहीं, एक एकड़ का मान के चलते हैं हम एक लाख रुपए खर्चा आता है नींबू लगा।
खर्चा आता है। और कितना कमा लेते हैं?
कम है क्या, नींबू पहला साल तो प्रोडक्शन देता नहीं है, दूसरा साल से उसका प्रोडक्शन चालू होता है आठ किलो सात किलो से, उसके बाद से प्रोडक्शन चालू होकर लगभग एक एकड़ में लगभग पच्चीस से तीस टन प्रोडक्शन देता है ये।
अच्छा चंद्राकर जी, जो दर्शक हमको देख रहे हैं, एबीपी न्यूज़ में देख रहे हैं, नींबू की बड़ी कीमतों पर जो हमारी बातचीत हो रही है, ये कीमत बढ़ी क्यों है, इसका कारण आसान शब्दों में जो हमारी ए, हमारे दर्शक समझ जाएं।
नींबू का रेट बढ़ने का कारण ये था, पहले जो कोविड के समय जो नींबू नहीं बढ़ा किसानों का, पहला रीज़न वो था कि कई किसान वो नींबू उखाड़ दिए। साक्षात महासमुंद में ही बता रहा हूँ मैं भी, एक मेरा और फार्म है वहाँ का नींबू मैं उखाड़ दिया, मेरा खुद का एक और फार्म उधर आगे, उसका नींबू मैं उखाड़ दिया, बिक्री नहीं हो रहा था नींबू का, उखाड़ना पड़ा मेरे को।
बिक्री नहीं होने की वजह से।
और ठंड में मैं दो रुपये किलो में खरीदार नहीं मिले थे मंडी में, आप मंडी में रिपोर्ट ले सकते हैं, दो रुपये पाँच रुपये किलो में नहीं बिकता। अभी मैं छः रुपये किलो में हाथ पैर जोड़ के बोलता था ले जाओ भैया करके, तब ले जाते थे चार वाले लोग। तो नींबू खरीदार नहीं मिलते हमको। वही अचानक गर्मी में इस साल जूस वूस सब चालू हो गया करके इस बार मिल रहा है मार्केट में। और इस साल प्रोडक्शन नहीं आया नींबू का, वही बरसात की वजह से, बरसात जैसे ज़्यादा बारिश ज़्यादा हुई, प्रोडक्शन कम हो गया, फुल सेट नहीं हो पाया।
मतलब आज के डेट में चंद्राकर जी पंद्रह से बीस रुपए किलो ही नींबू आप दे रहे हैं और वो यहीं जाके मार्केट में आठ रुपए और दस रुपए का अकेला हो जा रहा है।
हाँ, बस बस उससे ज़्यादा रेट नहीं, अकेला हो जा रहा है बस। और
तो इसके पीछे कारण क्या है और कौन है इसका जिम्मेदार?
इसका जिम्मेदार अब कहीं ना कहीं क्या है, जो चिल्लर बेचने वाले वही हैं, और कहीं ना कहीं अब हम लोग भी इतना परेशान हैं, फर्टिलाइज़र इतनी महंगे हो गए हैं, जो फर्टिलाइज़र हम आठ सौ में खरीदते थे पोटास, आज सत्रह सौ रुपये का रेट में खरीद रहे हैं। इसको पोटास की बहुत ज़रूरत पड़ती है है ना? तो हम कहाँ से खाद डालें? फोकट में खाद डालेंगे और नींबू का रेट तो मिल नहीं रहा है हमको। तो हम भी सोच में पड़े हुए हैं कि क्या करें इसको डाल के, इसको आगे बढ़ाएंगे तो खाद का रेट तो आज डबल हो गया। आज से छः महीने का रिकॉर्ड निकाल लेंगे आप और अभी का रिकॉर्ड निकालेंगे तो खाद में डेढ़ गुना का रेट आ गया, डेढ़ गुना।
अंतिम सवाल, कब तक रेट कम होने की संभावना है और कब तक ये नींबू 10 से 2 3 4 में आ जाएगा?
जुलाई अगस्त तक आ सकता है। जुलाई।
जुलाई का उससे पहले नहीं आएगा। प्रोडक्शन कम हुआ है और बारिश की वजह से फूल जो है वो मर गए।
प्रोडक्शन कम हुआ है, मर गए।
तो ये कारण है चंद्राकर जी यहाँ 20 एकड़ में खेती करते हैं और लगभग 200 एकड़ में महासमुंद जिले में नींबू की खेती होती है। तो जुलाई अगस्त तक तो फिलहाल जो चंद्राकर जी बता रहे हैं उसके अनुसार आपको राहत नहीं मिलने वाली है। इसलिए नींबू को जब निचोड़ें तो आप इस बात का ध्यान रखें कि चाय और कॉफ़ी ज़्यादा सस्ता होगा आपके घर में आने वाले लोगों के लिए। नींबू पानी तो कम से कम ना पूछें।